हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइस हमारे चैनल पे आप जो नए हो तो हमारी चैनल सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए, ये है Honda Activa और आज का इस वीडियो में यही दिक्कत है, उसका जो सेल है वो लगता नहीं है, उसकी बैटरी भी सही है। तो गाइस देखिए, ये है उसका सेल और उसको बाहर निकलना है। तो ये सेल पूरा दो एट एम एम के बोल्ट पर ऊपर के आता है और उसको बाहर की तरह निकालना है। तो गाइस देखिए, उसका जो एट एम एम का टिपाना लेकर पूरा जो सेल है वो मैं बाहर निकाल के इसमें क्या दिक्कत है मैं आज का इस वीडियो में आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो गाइस देखिए, इस तरह इस सेल को ओपन किया जा सकता है, बहुत बहुत टफ है उसको बाहर निकालना। तो गाइस देखिए, ये सेल है Honda Activa का और मैंने बाहर की तरह निकाल दिया है और इसमें क्या दिक्कत है और क्या प्रॉब्लम है गाइस मैं आज का इस वीडियो में आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइस देखिए, ये है उसका टर्मिनल है। देखिए पूरे एट एम एम के जो बोल्ट है, बोल्ट को ओपन करना है और ओपन करने के बाद ये पूरा सेल ओपन होगा। तो देखिए, ये उसका आर्मेचर है और इसमें क्या क्या खराबी है तो गाइस आज का इस वीडियो में आपको लाइव दिखने में मिलेगी। तो सबसे पहले देखिए एट एम एम के टिपाना लेकर उसको ओपन करना है। तो सबसे पहले देखिए गाइस, ये उसका जो तीन बोल्ट है वो बोल्ट को आपको ओपन कर देना चाहिए, क्योंकि ओपन करने के बाद आपको उसमें क्या दिक्कत है आपको लाइव दिखने में मिलेगी। तो जब गाइस आपकी जो गाड़ी है सेल नहीं लगता तो आपको समझ लेना चाहिए, आपकी बैटरी भी सही है तो आपको समझ लेना चाहिए कि सेल का प्रॉब्लम है। तो गाइस देखिए, ये मैंने बोल्ट ओपन कर दिया है और देखिए ये है उसकी चैम्बर। देखिए इसमें मैग्नेट लगे हुए होते हैं और देखिए ये है उसका आर्मेचर। देखिए तो गाइस देखिए, इस तरह उसको ओपन किया जा सकता है और इसमें क्या दिक्कत है मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए आर्मेचर को मैंने निकाल दिया है और देखिए उसका जो जहाँ उसका कार्बन फिटिंग होता है वो हाउस देखिए ये है और देखिए ये उसका कार्बन है, पूरी तरह कट चुका है, इसलिए आपकी गाड़ी में सेल नहीं लगता। देखिए ये दोनों कार्बन को आपको न्यू डलवाना पड़ेगा, इस तभी आपका गाड़ी का सेल स्टार्ट होगा। तो इस कार्बन को मैं ओपन कर देता हूँ स्पेस की मदद से और दूसरा नया कार्बन भी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आता है। तो गाइस देखिए, इस कार्बन को इस तरह ओपन किया जा सकता है और आराम से उस कार्बन को ओपन किया जा सकता है। तो गाइस देखिए इसमें जो दो कार्बन आता है और एक कार्बन को आपको सोल्डर लगाना पड़ेगा क्योंकि पूरा ओपन नहीं होगा। ओपन होगा लेकिन आपके पास जो सोल्डर है तो आपको ओपन करना नहीं चाहिए क्योंकि उसमें सोल्डर लगा देना है। तो देखिए ये पूरा जो दो फोरपेल है वो ओपन करके उसका जो जो प्लास्टिक वाला कवर है वो कवर को बाहर की तरह निकालना है। देखिए मैं आपको दिखाऊंगा, ये उसका प्लास्टिक वाला कवर है। देखिए तो इस कवर को बाहर की तरफ निकालना है। और देखिए ये कार्बन को आपको देखिए इस तरह बाहर ओपन होगा लेकिन आपको ओपन करना नहीं है, उसको सोल्डर लगा देना है। तो देखिए ये उसकी प्लास्टिक वाली बॉडी है, वो पूरा उसका कवर है जहाँ कार्बन फिटिंग होता है। और देखिए गाइस ये उसका आर्मेचर है और आर्मेचर को भी क्लीन करना है। और देखिए उस पर जो ये उसकी जो बेरिंग है वो बेरिंग को भी चेक कर लेना चाहिए। और ये पूरा उसका आर्मेचर को क्लीनिंग करके ग्रीसिंग करके फिटिंग करना है। तो इस आर्मेचर को पूरा पेट्रोल में क्लीन करके मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह क्लीन किया जाता है। तो ये देखिए ये भी उसको क्लीन करना है। और गाइस देखिए ये उसका जो कार्बन है होल्ड, देखिए किस तरह कट चुका है। और ये भी देखिए, तो सबसे पहले गाइस देखिए उसको आप पेट्रोल के ज़रिए से उसको क्लीन कर देना है। क्लीन देखिए इस तरह क्लीन करके एयर मार के उसको लगाना है क्योंकि उसके अंदर जो पूरी जो डस्ट है देखिए वो डस्ट को क्लीन कर देना चाहिए। देखिए इस तरह उसको क्लीनिंग किया जाता है। देखिए पेट्रोल लेकर पूरा आर्मेचर का देखिए उसका जो उसका जो हाउसिंग है जहाँ फिटिंग होता है, देखिए सेल का जो पूरे मैग्नेट लगे हुए होते हैं वो भी क्लीनिंग कर देना चाहिए। और इसका जो कार्बन लगता है वो उसका जो टॉप भाग है देखिए उसको भी पेट्रोल से क्लीनिंग किया जा सकता है। तो गाइज ऐसा प्रॉब्लम आपके पास जो आए तो आपको समझ लेना चाहिए, आप अपने एक्सपीरियंस से खुद भी सेल का काम कर सकते हो। इसलिए मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको लाइव दिखा दी है। इस तरीके से आप काम कर सकते हो। तो इसको देखिए पेट्रोल लगा के उसको उस एयर से क्लीनिंग कर देना चाहिए। देखिए इस तरह क्लीनिंग किया जाता है, पूरी एयर को लगा देना चाहिए। देखिए इस तरह, क्योंकि उस पर जमी हुई डस्ट को क्लीनिंग कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए पूरा पेट्रोल से मैंने क्लीनिंग कर दिया है। अब मैं वो फिटिंग करने वाला हूँ उसका कार्बन। तो गाइस देखिए ये है उसका नया कार्बन। देखिए ये नया कार्बन इस तरीके से आता है। देखिए ये बिल्कुल नया कार्बन है और मैं आपको ओल्ड भी कार्बन दिखाऊंगा। तो देखिए इसमें कितना फ़र्क है। देखिए ये पूरी तरह कट चुका है और ये नया कार्बन देखिए, और उसका वॉशर वॉशर सब कुछ इस कार्बन में आते हैं। तो देखिए ये आपको सोल्डर लगाना है इस कार्बन को, देखिए, और उसका स्पेस भी दिया गया है। देखिए ये उसकी जो रिटर्न स्प्रिंग है वो स्प्रिंग को भी उस कार्बन के सेट में आती है। तो गाइस देखिए इसको इस तरह निकाल देना है। जहाँ मैंने आपको बोला था वहाँ कार्बन को जहाँ सोल्डर लगाना है इसको इस तरह काट देना है। देखिए इस तरह उसको क्लीनिंग करके उसमें जो नया कार्बन है आपको सोल्डर लगाना है। देखिए तो गाइस देखिए इस इस कार्बन को हम लगाएंगे सोल्डर। तो गाइस देखिए इस उसको कार्बन लगाना, देखिए यहाँ सोल्डर लगाना है। तो गाइस देखिए आपके पास ये सोल्डर लगाना है तो आपके पास देखिए ये सोल्डर होना ज़रूरी है, क्योंकि कई सेलों में सोल्डर की ज़रूरत पड़ती है और कई सेल में दो कार्बन फोरपेल की वजह से फिटिंग किया जाता है, बट इस गाड़ी में सोल्डर लगाया जाता है। तो गाइस देखिए यहाँ पे उसका सोल्डरिंग करना है तो ये सोल्डर मैंने गर्म करने के लिए रखा दिया गया है। और देखिए तो गाइस देखिए ये उसका जो टॉप वन भाग है मैंने वाइस में फिटिंग करके देखिए इस सोल्डर को इस तरह देखिए पूरा सोल्डर को गर्म करके इसमें मैं यहाँ पे देखिए इस तरह सोल्डरिंग कर दूंगा। तो गाइस देखिए आपके पास सोल्डर होना ज़रूरी है, तभी आप खुद सेल का काम कर सकते हो। तो गाइस देखिए इस वीडियो में देखकर अपने एक्सपीरियंस से आप खुद भी सेल का काम कर सकते हो। तो गाइस आपके पास ये सोल्डर होना ज़रूरी है, तभी आप सोल्डरिंग का काम करते सकते हो। देखिए इस तरह जो उसका कार्बन है उस पर भी थोड़ा लगा देना चाहिए, क्योंकि आपने ये नहीं, नहीं लगाया तो वो जो कार्बन है वो फिटिंग नहीं होगा। देखिए इस तरह लगा के उसको उसका जो टर्मिनल है देखिए यह उसको फिटिंग करना है। देखिए इस तरह। तो गाइस देखिए पूरी उस पर कलाई लग चुकी है। अब देखिए इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इस तरह, देखिए इस तरह उसको फिटिंग कर देना है। देखिए तो इस तरह उसका कार्बन, एक कार्बन को सोल्डरिंग किया जा सकता है। देखिए इस तरह फिटिंग करके देखिए, और दूसरा कार्बन है वो फोरपेल की मदद से फिटिंग किया जा सकता है, क्योंकि इसमें स्क्रू आता है इसलिए उसको सोल्डर की ज़रूरत नहीं है। तो गाइस देखिए ये कार्बन मैंने फिटिंग कर दिया है। उसके बाद देखिए ये उसका जो प्लास्टिक वाला कवर मैंने पहले ओपन किया था, देखिए गाइस उसको इस तरह अच्छे से बैठा बिठा देना चाहिए। उसका जो जगह में है वो बिल्कुल उसकी जगह में मूव कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए जो ये उसका दूसरा कार्बन है, मैंने बोला था उसमें फोरपल की मदद से फिटिंग किया जा सकता है। तो देखिए उसको इस तरह फोरपल की मदद से फिटिंग किया जा सकता है। देखिए इस तरह स्पेस की मदद से अच्छे से फिटिंग कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें कोई प्ले न रह जाए, इसका खास आपको ध्यान रखना है। देखिए और उसके सामने वाला बोल्ट भी है, उसको भी फोरपेल की मदद से पूरी तरह से फिटिंग कर देना चाहिए, क्योंकि ये प्लास्टिक वाला जो कवर है वो हिल ना पाए, इसलिए पूरी तरह अच्छे से फिटिंग कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए जो जो ये दो स्प्रिंगे है, तो ये दो स्प्रिंग है, देखिए ये दो स्प्रिंग को इस तरह पहले से लगाना है। देखिए और स्प्रिंग के बाद उसका आएगा कार्बन, तो कार्बन को वो स्प्रिंग है वो टेंशन में रखती है। देखिए इस तरह फिटिंग किया जा सकता है कार्बन का। देखिए पहले उसकी स्प्रिंग आएगी, स्प्रिंग के बाद उसका जो कार्बन है वो कार्बन आएगा, उसका जो ग्रूव है वो ग्रूव में अच्छे से इंस्टॉल कर देना है। देखिए वो अच्छे से मूव हो गए। देखिए और उसके बाद देखिए गाइस ये उसका आर्मेचर है, ये आर्मेचर को देखिए इस तरह इंस्टॉल कर देना है। देखिए वो आराम से उसकी जगह में इंस्टॉल हो जाएगा और उसका कार्बन है जो उस वो उसको अटैच में रहना चाहिए। देखिए इस तरह वो अटैच में रहता है। देखिए वो उसकी जगह में बिल्कुल आराम से फिटिंग हो गया है। तो गाइस देखिए इस तरह उसका सेल्फ का काम आप भी कर सकते हो और यही सही तरीका है, इस तरह भी आप काम कर सकते हो। तो पूरी डिटेल गाइस इस वीडियो में मैंने आपको बता दी है कि सेल्फ का काम किस तरह किया जाता है और उसमें क्या दिक्कत थी और कैसा प्रॉब्लम था वो भी मैंने आपको इसमें दिखा दिया है। तो गाइस देखिए जो एट एम एम के तीन बोल्ट थे मैंने ओपन किया था, वो भी बोल्ट में जहाँ से मैंने ओपन किया था वहाँ से मैं इंस्टॉल कर देता हूँ। तो गाइस देखिए इस वीडियो में सारा सेल्फ का काम हो गया है। तो गाइस यही तरीका है उसका सेल्फ का काम करने का। और आपके पास सेल्फ का काम करना है तो आपके पास सोल्डरिंग ज़रूरी है, क्योंकि सोल्डर के बिना आप सेल्फ का काम नहीं कर पाओगे। तो गाइस देखिए ये थी Honda Activa, और Honda Activa में सेल्फ का प्रॉब्लम आए तो गाइस इस तरीके से आप काम कर सकते हो। तो गाइस हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो हम बनाएंगे।